जेजनें दोस्तों, welcome back to my channel Positive TV द्रेखा तो कैसे हैं मेरे सभी दोस्त? बहुत बढ़िया हैं हाँ दोस्तों, हमेशा बढ़िया ही रहना है तो friends, आज बात करते हैं virtual दुनिया की एक ऐसी दुनिया जो artificial होती है और जिस दुनिया में हम सब अपनों को भूल कर होते जा रहे हैं इस virtual दुनिया का आकर्शन हम सब को अपनी गिरफ्त में लेता ही जा रहा है हम सभी ने अपने जीवन का अधिकाश समय इन गैजट्स के नाम कर दिया है इक फैमली के सदस्य है सब ही अपने अपने फोनों में व्यस्त रहते हैं परिवार के साथ समय बिताना तो जैसे हम सब भूल ही गए हैं क्योंकि इस virtual दुनिया का मो हम सबसे छोड़ा ही नहीं जाता बच्चों से लेकर बुजुर्ग तब हम सब इसके मायच जाल में फसे हुए हैं दोस्तों इस virtual दुनिया ने हमारी शरीर को दी हैं अंगिनत बिमारियां क्योंकि हमारा जीवन बहुत अस्त व्यस्त हो गया है हम नेचर के अपोजिट हो गये हैं कत्य और तरक्य होना एक बहुत ही अच्छी बात है लेकिन यदि हम इसके गुलाम बन जाते हैं हम इसके आश्रित हो जाते हैं तो यही तरक्य और यही प्रगति हमारी जीवन में और हमारी लाइफ स्ट्राइल में बाधा बन जाती है नीद ना आने की समस्या, डिप्रेशन, टेंशन, वको भी देखा जा सकता है कई बार हम अपनी दूसरों से तुल्ला ही करने लग जाते हैं दूसरे के लाइफ स्ट्राइल को देख कर अपने ही जीवन को कोसने लगते हैं अपनी परसनेलिटी, अपनी योगिता दोनों पर ही क्रश्चन करने लगते हैं और फिर हमारे अंदर जन्म लेता है जो हमें हमारे अपने ही जीवन में खुश नहीं रहने देता और ये परिशानी दिनों दिन बढ़ती जाती है और हमें इसका अंदाज़ा भी नहीं होता क्योंकि हमें हमेशा दिखती है तो दूसरों की खुशी और उनके सुख सुविधाओं के साधन और जो हमें अंदर ही अंदर खोकला करता जा रहा है दूसरे व्यक्तियों ने यदि अपनी जिन्गी में कुछ अचीव किया है उनकी सफलता है वो उनका व्यक्तियों जीवन है हम उनसे प्रेड़ना तो ले सकते हैं परन्तु हमें उनसे कभी अपनी तुल्ला नहीं करनी जाहिए हम जो है जैसे हैं बेस्ट है और हमारी कोशिश हमें निखानने में होनी जाहिए वेल अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो हमारा जीवन बिमारियों से चिंताओं से और परिशानियों से भर जाएगा प्रेंट्स करते हैं एक कोशिश अपने आपको अपने ही स्टाइल में खुश रखने की इसी कोशिश के साथ और इसी सूविचार के साथ क्या करना है बाई कहना है हसते हुए सस्त रहते हुए मस्त रहते हुए दोस्तों मिलते हूँ आपको नेक्स ब्लॉग में तिल देन बाई बाई गाईस से यू सून